नमस्ते बच्चों आज हम बाद विदी सिखेंगे 2.10 के अंदर है दस्वी ग्लास क्वेशन देखें 2x की पावर 3 प्लस 4x स्क्वेर माइनस 5x माइनस 8 आपको भाग लगाना है इसको ध्यान से शीख लिजे बहुत अच्छी विदी है यह बोर्ड में एक कोशन आपता है इसका आप लोग अच्छी तरशे ध्यान से देखें इसको कैसे आल करना है एक्कम सरल विदी है सबसे पहले हम क्या करेंगे इस पद को इसको देखना है सबसे पहले 2x की पावर 3 में अपने को x का बाग लगाना है और यहां लिखा जाएगा 2X Street 3 में एकस का बाद लगाएंगे तो 2 X sqlair आएगा 2x sqlair आएगा वो यह लिखा जाएगा 2 x sqlir उसके बाद क्या करना है इस दो एकस स्क्रड की x – 1 से घुना करनी हैं 2x sqlir की x – 1 से घुना करेंगे इसको इस तो हम लें प्लस से गुणा करो तो दो एक्स की पावर तीन माइनस गेहां तो माइनस हो जाएगा यह यह कट जाएगा अब देखिए चार और दो दोनों ड़ूत प्लस कें जुड़ जाएंगे च्छे-इस फ्वेर होँगा मैनस का पांच एकस है माइनस का 8 है ठीक है अब ये जो रख काम किया था वह मिटा देंगे अब जो काम पहले परिकरिया अपनाए कि उसी परिकरिया को पुनहे अपनाना आपको इस च्छे-इस स्वेर के अंदर हमें बाग किसका लगाना है, x का बाग लगाना है, बाग देंगे तो किता आजएगा 6x आजाए, वह यहां लिख देंगे प्लस का 6x, कोई निशान नहीं है, वो प्लस का माना चाथना है, ज्यान दखना, फिर क्या करना है, इस 6x की, इस x-1 में गुणा करनी है x-1 में गुणा करनी है और द्यान से देखिए 6x square minus का 6x यह यहां लिख देखे 6x square minus का 6x यह minus हो जाएगा यह plus हो जाएगा यह cut जाएगा अब 6x plus का है minus का 5x 6x में से 5x जाएगा तब जाएगा 1x बचेगा minus का 8 उतार लीजिए और पुनें यह वापिस मिटा देते हैं अब आगी देखिए फिर इस x के अंदर x का बाग लगाए x बटा x क्या होता है जान रखना 1 होता है यह plus का 1 यहां लिखा जाएगा फिर इस 1 की क्या करनी है x-1 में गुणा करनी है एक की गुणा करते हैं सेम वही आजाता है x-1 आजाएगा यह चिन-चैन कर दीजे minus और यह क्या होता है प्लस यह कर जाएगा minus 8 में से plus 1 जाएगा तो minus का 7 जाएगा यह आपका सेस्फल आजाएगा क्या आजाएगा सेस्फल यह 2.3 पेंदर यह बहुपद है बाग विदी से हल करना होता है बहुत सरल कॉशन है ठीक है एक दो और देखते हैं अब लोग कॉशन एक जाएगा से देखे 4 x की पावर 10 minus 7 x square plus 8 x minus 10 अब आप भाग लगाएगे कहीं तिन तिन पद आजाएगे यहां पर ध्यान देखे ठीक है तिन तिन पद x square minus x plus 1 इससे बाग देना है कैसे हल करेंगे को ध्यान से देख लिजे ठीक है तिको 4 x की पावर 3 4 x की पावर 3 में बाग लगाना है किसका लगाना है x square का बाग लगाना है मैंने का था इस पद को इस पद कोई देखना क्लिवल 4 x की पावर 3 में x square का बाग लगाएंगे तो अपने पास में किता आजाएगा 4 x आजाएगा x की पावर 3 3 मेंसे यह दो चले जाएगे एक x मचेगा यह 4 साथ में तो यहाँ पर किता आजाएगा 4 x आजाएगा अब याद ध्यान रगना 4 x की क्या करनी इसमें गुणा करनी है 4 x की गुणा करनी है x square माइनस का x है प्लस का यह गए गुणा तर यह क्या आएगा लिगो 4 x की पावर 3 माइनस 4 x square प्लस 4 x अब यह यहाँ उता दीजिए 4 x की पावर 3 माइनस का 4 x square प्लस का 4 x प्लस का 4 x सभी में चर चर आगे अब जान निशे देखे चिन बदल दीजिए माइनस यह प्लस हो जाएगा यह माइनस हो जाएगा यह कट जाएगा अब देखे 7 x square माइनस का है प्लस का 4 x square है तो यहाँ बद जाएगा माइनस का 3 x square बद जाएगा 8 x में से 4 x जाएगे प्लस का 4 x बद जाएगे प्लस की सेंगे बड़ी है माइनस का यह 3 आज जाएगा ठीक है अब वापिस वही परिक्रिया अपने को कैसे घ्यान से देखिए आप लोग माइनस 3 x square माइनस का 3 x square और बट्टे में यह x square होताँ है यह हमेशा जब बार-बार पुन है परिक्रिया अपनाते हैं तो बट्टे में यही संख्या लिखे जाती है यह x square से x square कर जाएगा माइनस का 3 आएगा यहाँ पर माइनस का 3 लिख दीजी फिर इस क्या माइनस 3 की इस पूरे के अंदर गुणा कर दीजी माइनस 3 लिखर के यह उतार लिजी x square माइनस का x प्लस का x गुणा कर यह कैसे दिखो माइनस का 3 x square मांस मैनस प्लस का 3X हो जाएगा या का 3 स्वेर्ट प्लस का 3 X हो गया immeंस का 3 हों प्लस यह भी कट जाएगा यह प्लस और मांस यह 3 लेगे क्यों 3 x मेंसें 3 x द यह प्यांड चार एमसरे को एंस इस बार घुजेhew, तो यह आपका दूसरा क्वेशन हो चुका है अब हम एक क्वेशन और देखते हैं बहुपद का बहुत अच्छे क्वेशन है द्यांके देख लिए द्यांके देखते हैं कि दो एक्स के पावर चार प्लस तीन एक्स स्क्वेशन है ती एक्स क्यूब और प्लस का साथ एक्स है और माइनस का दो हो बहुत अच्छा है और आपको खाल नहीं कैसे करेंगे बहुत अच्छा कुशन है धियान से देखी है तक हम लोग लोग सबसे पहले हम क्या करेंगे सबसे नियम होता है इस पद को बाकि किसी को देखना ही नहीं होता है अपने आपग अंसर आ जाते हैं 2x की पावर चार में किसके बाग लगांगे एकस का बाग लगांगे तो श्या आएगा दो श्यागड़ा दो श्यागर बावर चार फिर 2x फिर यान लिख दीचे दो श्याद फिरी दोःक्स की पावर तेल और Обना गेगे Алग से गुञा प्लस चार एक्सथी ठीके अब माइनस माइनस यह कट जाएगा अब देखिए प्लस का 3 x 3 3 x की पावर 3 है और माइनस का 4 x की पावर 3 है तो माइनस x की पावर 3 बच जाएगा अपने पास में यह माइनस का पाँच x square plus का 7 x minus का 2, इसे मिटा देंगे, वापिस वही परीक्रिया आपनाएंगे, सबसे पहले आप इसको उतारेंगे और बट्टे में यह लिखेंगे, माइनस X के पावर 3, बट्टे में क्या लिखेंगे, X लिखेंगे, अंसर किता आजाएगा, माइनस X स्वेर आजाएगा, वो यहा लिख देंगे, माइनस X स्वेर, फिर क्या करना है, माइनस X स्वेर का, गुणा करना है, माइनस X स्वेर की कि माइनस का तीन एक्स क्वेर अब आपीस वही परीकरिया अपनानी है आपको ज्यां से देखिये माईनस 3x σ्क्वेर के अंदर किसका यहां लिग देंगे माईनस 3x की गुणा करने हैं किस में x प्लस 2 में तो गुणा करिए देखो तीन-6 यहां लिग देंगे माइनस का 3x square माइनस का 6x यह भी प्लस यह भी प्लस यह कट जाएगा अब अब देखो साथ और 6 कि ते रहा एक्स होगे ते रहा एक्स माइनस दो गया ठीक है आगे चलते हैं फिर देखिए आप लोग माइन प्लस का 13x 3x के इंदर फिर x का बाघ जा रहा है 13x में बाघ लगाएंगे tothing साधिए च्टेह से माइनस यह त। यह तो कर जाएगा 26 और 2 कि तो यह 28 हो जाएगा माइनस का 28 आजएगा यह आपका सेश पवाद आजएगा तो यह आपका बहुत बाग भी दीए ठीक अब हम एक वेशन और करके देखते हैं देखिए एकला वेशन एक्स थ्री माइनस वाई थ्री बाग भी दीए एक्स माइनस वाई का भाग लगाने ज्यान से देखिए एक्स थ्री में एक्स का भाग लगाएंगी तमारे पास एक्स स्वेर आजएगा ठीक है फिर एक्स स्वेर की एक्स में गुणा करने आगो एक्स की पावर तीन आ जाएगी ठीक है एक्स स्वेर की फिर माइनस एक्स में y3 आ गया अब फिर क्या करना है x square y में x का बाग लगाना है देखिए x square y के अंदर किसका बाग लगाना है x का इस x से x कर जाएगा तो क्या बचेगा xy बचेगा वह xy यहां लिखेगे प्लस का xy फिर इस xy की इसके अंदर गुणा करने है ठीक है यह गुणा किसमे करने है x-y में गुणा करने है यह आ जाएगा x square y माइनस यह x y square हो जाएगा अब यहां लिख दीजिए x square y यह लग लिखना पड़ेगा फिर x y square चिंद चैन कर दीजिए यह माइनस यह प्लस यह फिर कर जाएगा अब इसको पहले उता लिजिए x y square माइनस y की 3 खीक है अब हुमें क्या करना है वापिस वही x y square के अंदर x का बाह लगाना है x y square के अंदर x का बाह लगाना है x x कर जाएगा क्या बचाएगा y square वो यहां लिख दीजिए y square फिर इस y square के अंदर किस की गुणा करनी है x minus y की गुणा करनी है गुणा कर दीजिए दिए क्या आएगा x y square minus y की पावर टी देख लो x y square minus y की पावर टी यह minus और यह पुलस यह कट जाएगा तो यह आपका question हो चुका है बह कर दोगा है